सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग सूत्र ग्रंथ के तृतीय अध्याय जिसे विभूति पाद भी कहते हैं, तो यह योग दर्शन का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ योग सूत्र और इसका जो तृतीय अध्याय विभूति पाद, ये बहुत रहस्यमयी है और सिद्धि पाने वालों के लिए सबसे महत्वपूर्ण अध्याय है यह विभूति पाद। और इसके हम आज तेईसवें सूत्र की चर्चा करेंगे। तो यह तेईसवां सूत्र कहता है मैत्र्यादिषु बलानि, अर्थात मैत्री आदि में, मैत्र्यादिषु, मैत्री आदि में संयम करने से मैत्री आदि का बल प्राप्त होता है। मैत्री आदि, हाँ आदि शब्द से मतलब तीन चीज और को जो इंक्लूड करना था, तो मतलब आदि से यही होता है कि मैत्री, करुणा, मुदिता और उपेक्षा, ये चार भावनाएँ होती हैं। मैत्री, करुणा, मुदिता और उपेक्षा। तो इन चार भावनाओं में संयम करने से हमें क्या प्राप्त होता है? बल। तो अब जब हम मैत्री, कैसा बल होगा? जिस तरह के भाव पर हम संयम करेंगे वैसा बल होगा। यहाँ स्पष्ट पतंजलि जी कह रहे हैं। तो अगर हम मैत्री पर करते हैं तो यानी मित्रता पर करेंगे, यानी हम किसी के साथ कांटेक्ट डेवलप करने की कोशिश करते हैं, उसके साथ सहयोग, म्यूचुअल सहयोग की बात करते हैं, उसके साथ जब हम मित्रता की भावना रखते हैं, बराबरी की भावना रखते हैं और सहयोग की भावना उसके साथ रखते हैं, तो हम मित्रता का बल हासिल कर लेते हैं। संयम अर्थात उसी में धारणा करना, उसी में ध्यान करना, उसी में समाधि में चले जाना। आए हमारा मन, चित्त, अहंकार, बुद्धि, विवेक सब उसमें लीन हो जाए, अंतःकरण सब उसमें लीन हो जाए। तो ये अंतःकरण चतुष्ट हैं, ये उसमें लीन हो जाएँ।
सब किसमें? तो अविभाज्य तत्व में। जब ऐसा लीन हो जाता है, आत्मा में लीन हो जाता है, तो वो संयम हो जाता है। इतना कंसंट्रेटेड हो जाते हैं कि वह इतना सूक्ष्म हो जाता है कि वो अविभाज्य हो जाए। ऐसा जब संयम हो जाता है उस भावना के ऊपर, तो वह भावना उसमें लीन हो जाती है और वह भावना लीन हो करके उस भाव, क्योंकि हर चीज का जो आदि स्रोत है वो आत्मा है, हमारे में जो कुछ भी है। तो उस भाव पर जब हम संयम करते हैं और तब जब हम लीन हो जाते हैं तो उस भाव का बल हमारे में पूरा आ जाता है। तो जो मैत्री में करेंगे उसमें क्या है, कैसा बल आ जाएगा? मित्रता का बल आ जाएगा। अब वह हर एक प्राणी से मित्रता कर लेगा, आसानी से कर लेगा। और आप देखेंगे मित्रता करना, मित्रता का मित्रता करेंगे तो आप कितना खुश हो जाते हैं। आप किसी पशु से मित्रता कीजिए, पुचकारिए, दुलारिए, खिलाइए, पिलाइए, तो इससे क्या होता है, आप में मित्रता की भावना आती है। आप उस पशु के साथ व्यवहार कर रहे हैं, बहुत बढ़िया व्यवहार कर रहे हैं। कुत्ता हो, बिल्ली हो, चूहा हो, खरगोश हो, कोई भी हो, गाय हो, भैंस हो, कोई भी पशु है, कोई भी मनुष्य है, कोई भी पक्षी है, चाहे मोर हो, तोता हो, मैना हो, कोई भी पक्षी हो, लोग डॉल्फिन को तक वो मित्रता कर लेते हैं, भालू से कर लेते हैं, शेर से कर लेते हैं। एक से एक जंगली जानवर जो भयानक क्रूर पशु हैं उनसे कर लेते हैं मित्रता। तो वे कैसे कर लेते हैं? उस मित्रता की भावना का वे संचार करते हैं अपने में, लगातार उस पर संयम करते हैं, हर समय इसी फिराक में रहते हैं कैसे हम दोस्ती कर लें पशुओं से, पक्षियों से, वनस्पतियों से। वनस्पतियों से दोस्ती कर सकते हैं आप। तो यह मित्रता का बल आप में आ जाएगा। फिर आप ये पूरी सृष्टि में आपको लगेगा कि सब हमारे मित्र हैं, सबसे आप संबंध बना लेंगे, तो वह काफ़ी बड़ा बल होता है। क्योंकि जब हर प्राणी जो आपके इर्द गिर्द है उससे आप अपना संबंध बना लिए हैं मित्रता का, तो सभी सहयोग कर रहे हैं और आप बलवान हो जाएंगे, क्योंकि उन सबका बल आपको मिलेगा। आप उनका सहयोग कर रहे हैं तो वे भी तो आपका सहयोग करेंगे। आप कुत्ता को खिलाएंगे तो कुत्ता भी तो आपको बचाएगा। तो किसी भी पशु पक्षी से आप मित्रता कर सकते हैं, किसी भी मनुष्य से मित्रता कर सकते हैं। हालांकि इसमें सबसे खतरनाक तो मनुष्य ही है <laughs> क्योंकि उसकी कुटिल बुद्धि भी होती है। परंतु आप उसकी बुद्धि पर न जाएं, आप अपनी तरफ से पवित्र भावना रखें मित्रता की, बस उतने तक रहें तो मैत्री का बल आपको आ जाएगा। उसी तरह से करुणा का बल है। आप करुणा भाव पर यदि संयम करते हैं करुणा अपने में विकसित करते हैं सभी प्राणियों के लिए, यानी सबके दुख में आप आर्त हो जाते हैं और उसमें सेवा के लिए आप तत्पर हो जाते हैं। चाहे कोई प्राणी हो, कोई मनुष्य हो, तो वह भी आपको एक बहुत बड़ा बल मिलता है। आप में करुणा का भाव बहुत जबरदस्त विकसित होगा, उसे आप, उससे भी आप समाधि में चले जाते हैं। सबके प्रति जब करुणा होगी तो आप समाधि में चले जाएंगे। यह एक गुण है, यह एक सिद्धि भी है, यह एक विभूति है। इसीलिए विभूति पाद में इसका वर्णन है, क्योंकि यह एक विभूति है, यह एक रत्न है, एक ऐश्वर्य है। तो आप में करुणा का भाव जब जागृत हो जाएगा सभी प्राणियों के लिए, फिर कोई प्राणी आपके लिए शत्रु नहीं है। सबके दुख से आप दुखी हो जाएंगे और उस दुख से बचने के लिए आप उसके दुख का हरण करेंगे। आप वह सारा उपाय करेंगे कि कैसे इसके दुख का हरण हो जाए। बुद्ध बहुत ज्यादा करुणा पर जोर देते थे। जितने भी संत रहे हैं सभी ने करुणा पर बहुत जोर दिया है, क्योंकि जब तक हम दूसरे के दुख से द्रवित नहीं हो जाएं तब तक फिर हमारा मनुष्यत्व वास्तव में अभी जागा नहीं है, हमारे में देवत्व नहीं आ पाया है। तो जब देवत्व आएगा तो हम सभी के दुख को दूर करने की चेष्टा करेंगे ही करेंगे। तो यह जो है दूसरे, तो इस तरह की जब भावना, जब उसमें पूरा संयम हो जाएगा, आपकी विभूति जाग जाएगी, तो आप में यह क्षमता होगी, इस तरह की क्षमता विकसित हो जाएगी कि आप किसी का दुख दूर करना चाहेंगे तो कर देंगे। कोई कितना भी पीड़ित है, उसके सिर पर अगर आपने हाथ फेर दिया तो वो शांत हो जाएगा, उसका दुख बहुत हल्का हो जाएगा। लेकिन यह तब जब व्यक्ति वास्तव में करुणामय होता है, वास्तव में वह करुणा में सिद्ध हो जाता है, वो वास्तव में करुणा ही चाहता है सब, और सबके दुख के कल्याण के लिए वह उपाय रचता रहता है, सोचता रहता है, करता रहता है। बस उसके दिमाग में बस ऐसी ही एक बात रहती है कि भैया हमको और कुछ नहीं चाहिए, बस हम सबका भला कर दें, सबका दुख दूर कर दें, बस इसी उद्यम में वो रात दिन लगा रहता है। तो इसका बल उसे मिल जाता है और उसमें वह क्षमता आ जाती है, वह सिद्धि आ जाती है कि वह किसी का भी दुख दूर कर सकता है। कुंडलिनी जागरण उसमें हो जाता है और वो बल उसमें आ जाता है। ये विभूति पाद में पतंजलि जी बतला रहे हैं कि मनुष्य किस किस प्रकार की सिद्धियों को पा सकता है, तो उसमें यह है, सबके दुख दूर करने की सिद्धि हो जाती है। कई कई रोगी होते हैं, मरीज होते हैं जो दुख से परेशान होते हैं, लेकिन जो करुणा में जिन्होंने संयम कर रखा है, वे उसके दुख को दूर कर देते हैं। मात्र बोल करके, मात्र स्पर्श करके, मात्र कुछ भभूत सबूत ये कुछ जड़ी बूटी दे करके दुख दूर कर देते हैं। उनका उद्देश्य है दुख दूर करना। तो उनमें वो क्षमता जाती है, वे कोई भी चीज़ देते हैं तो उनमें उनका पूरा पावर चला जाता है और उससे उसका निदान हो जाता है। अब इसके बाद बात आती है मुदिता की। मुदिता का अर्थ होता है प्रसन्न होना, मुदित, प्रसन्न होना। जब आप प्रसन्न होते हैं, हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, तो आप गौर करेंगे कि अगल बगल वाले सब जो है वो हंसी भी जो है एक इस तरह से जैसे छुआछूत की जैसे बीमारी फैलती है, उस तरह से यह भी जो है काफ़ी एपिडेमिक की तरह <laughs> हो जाता है, ये पूरा फैल जाता है। और आप मुस्कुराएंगे तो अन्य मुस्कुराएंगे, ठहाका लगाएंगे अन्य भी हंसेंगे, और इस तरह से क्या है कि उनका दुख दूर हो जाता है और उनमें प्रसन्नता आ जाती है। तो दुख दूर होना तो सिर्फ नेगेटिव चीज़ है, नेगेटिव चीज़ जो उसमें थी वो खत्म हो गया, लेकिन मुदित जो है वो पॉजिटिव चीज़ है, वो प्रसन्न आपने उसको कर दिया, तो उसके भीतर में ऐसा रासायनिक परिवर्तन हो जाता है कि उसके सब दुख कष्ट दूर हो जाते हैं, वो भूल जाता है और उसमें नई ऊर्जा का संचार होता है, सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। तो इसके लिए आप मुदित अवस्था में वो करते हैं, यानी सदैव आप ऐसी कोशिश करते हैं कि कैसे मुस्कुराएं। तो बहुत जो बहुत सारे लोग हैं जो कॉमेडियन होते हैं, जोकर होते हैं, तो इन लोगों ने मुदिता में संयम किया हुआ है। ये सब ये एक जिंदगी को भी एक मजाक समझते हैं और मजाक के अर्थ में हर चीज को लेते हैं, ये बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते हैं। और हर सीरियस चीज को जो सीरियस भी है उसको ये एक मजाक के रूप में लेकर के मुदित अवस्था में होकर के कर देते हैं। तो इनके जीने का स्टाइल गैर गंभीर होता है। हालांकि टास्क को गंभीरता से ही पूरा करते हैं, लेकिन मुस्कुराते हुए, हंसते हुए, खुशियां बांटते हुए। तो यह जो मुदित अवस्था है ये बहुत अच्छी अवस्था, ऊंची अवस्था है। तो मुदित अवस्था में संयम करने का मतलब यह है कि आप सिर्फ मुस्कुराने का सोचिए। आप शीशा में देखिए, मुस्कुराते हैं शीशा में देख के। आप किसी भी व्यक्ति को देखते हैं, किसी भी पशु को देखते हैं, आप मुस्कुराइए, हंसिए, पुचकारिए, दुलारिए, ठहाका लगाइए, जोक सुनाइए किसी भी आदमी को। मैं तो ऐसे साधुओं को देखा हूं जो कि पशुओं से, पक्षियों से जोक कहते हैं। कुछ लोगों को अजीब लगता है कि अरे वो क्या समझ रहे होंगे जो आप कहते हैं, तो कहते हैं नहीं नहीं समझते हैं, बहुत समझते हैं सब। और यकीनन मैंने देखा है गौर से कि वे समझते हैं।
ये भी समझते हैं कि मेरे साथ ये मज़ाक हो रहा है, हँसी हो रही है, दिल लगी हो रही है, ठिठौली हो रही है, वे भी मज़ा लेते हैं। तो इस तरह से आप मज़ा ले सकते हैं। किसी को गाना सुना के, किसी को कोई धुन सुना के, हँसी लगा करके, कहीं इधर उधर थोड़ा सा गुदगुदा करके, छेड़ करके, सहला के आप जो है मुदित कर सकते हैं उसे भी। हर प्राणी मुदित होना चाहता है। वो तो जीवन की जटिलताएँ, जीवन की गंभीरताएँ जो हैं, लगातार खाने के लिए संघर्ष करना, संसाधन के लिए संघर्ष करना, इससे वो थोड़ा रुग्ण हो जाता है। हर प्राणी रुग्ण हो जाता है, हर प्राणी गंभीरता में चला जाता है, क्योंकि वह उसकी उसकी बेसिक नीड है वह। तो जब बेसिक नीड है तो उसमें कुछ उसे जब कमी नज़र आती है तो थोड़ा सा उदास हो जाता है, दुखी हो जाता है, या अपनी नीड पूरी हो गई, अपने अरीबियों करीबियों की नहीं हो पाई, अपने रिश्तेदारों की नहीं हो पाई, तो भी थोड़ा सा वो। लेकिन जब मुदित व्यक्ति के संपर्क में आता है तो वो प्रसन्न हो जाता है, भूल जाता है उन सब चीज़ों को, प्रसन्न हो जाता है, उसे नई ऊर्जा का संचार हो जाता है। तो ऐसे मुदित व्यक्ति किसी को भी हंसाने में समर्थ होते हैं, किसी को भी एनर्जी देने में समर्थ होते हैं। अवसाद में गया हुआ व्यक्ति, हताश निराश व्यक्ति, आत्महत्या करने की ओर जो चल पड़ा वैसे व्यक्ति भी आ जाते हैं, अच्छा से संबंध बना लेते हैं और सकारात्मक ऊर्जा के साथ फिर जीवन को जीने के लिए तैयार हो जाते हैं नए सिरे से। तो मुदित भावना में संयम करने से ऐसा होता है। और जो उपेक्षा की भावना है, उपेक्षा की भावना में क्या है कि व्यक्ति तटस्थ होता है। कहीं पर भी कोई घटना दुर्घटना हो रही है, कहीं कोई प्रसन्न है, कुछ भी है, तो वह व्यक्ति जो है बिल्कुल शांत बैठा हुआ है। उपेक्षा की भावना का मतलब है कि बहुत वह शांत है और कोई पक्षपात नहीं कर रहा है किसी के साथ। तो वास्तव में यह न्याय की भावना होती है, बिना पक्षपात के, क्योंकि हर कभी न कभी जीवन में ऐसा समय आता है कि दो विरोधी चीज़ें होती हैं, तो उनमें एक समन्वय बैठाना पड़ता है, एक संतुलन बनाना पड़ता है। कई घटनाएँ हैं जीवन में आती हैं, वातावरण में आती हैं, गर्मी है, ठंडा है, तो एक आपको संतुलन बैठाना पड़ेगा। अत्यधिक दुख है, सुख है, उसके बीच में एक संतुलन बैठाना पड़ेगा। यानी जित ये ये जितनी भी भावनाएँ हैं, ये इसमें एक संतुलन बैठाना पड़ता है, तब हमारा दिमाग समबुद्धि की ओर अग्रसर होता है। हम समभाव होते हैं, सभी भावनाओं में हम सम हो सकते हैं, तब तब जब उपेक्षा की भावना जो है हमारे में हो जाए, या कोई बहुत ज़्यादा आलोचक है उस अर्थ में भी उसको नज़रअंदाज कर देते हैं। जैसे अपना कोई आलोचक है तो उसको नज़रअंदाज कर देना, उसे भी उपेक्षा की भावना कही जाती है, तो ध्यान नहीं देना। जो विरोधी हैं, कटु आलोचक हैं, उस पर बहुत ध्यान नहीं देना। या जो अध्यात्म की ओर नहीं चढ़े हैं, पूर्ण भौतिकवादी हैं, सुनने को तैयार नहीं हैं, झगड़ालू हैं, इससे उसे कर रहे हैं, तो उनको नज़रअंदाज कर देना, इसको उपेक्षा कहा जाता है। तो सामने में दो मुद्दे आए, उसमें भी उपेक्षा है, या सामने में आपके विरोध में कोई है तो उसे भी उपेक्षा कर दिए, नज़रअंदाज कर दिए। कितने लोग हैं जो ईश्वर की भी आलोचना करते हैं, धर्म की आलोचना करते हैं, ग्रंथों की आलोचना करते हैं, जीवन शैली की आलोचना करते हैं, अध्यात्म की, ध्यान की, भजन की, कीर्तन की, स्वाध्याय की और सत्संग की आलोचना करते रहते हैं। तो एक समय तक ही आप उसे समझा सकते हैं। जब उसने अपनी ये पॉलिसी बना ली है कि हम न तर्क से समझेंगे, न प्रयोग से समझेंगे, न किसी अन्य चीज़ से समझेंगे, हम तो बस बैर ही ठाने रहेंगे, तो उसके लिए है उपेक्षा की भावना। आप उसे नज़रअंदाज कर दीजिए, उसे उसके हाल पर छोड़ दीजिए, वो अपने विकास के अपने दौर पर है, वो अपना विकसित होता रहेगा, प्रभु उसका ख्याल रखेंगे। बस इतना कीजिए, भगवान उसका कल्याण करे, उसे सद्बुद्धि दें, ऐसा सोच लीजिए। इस तरीके से हम लोग भावना करके और उस तरह से हम सिद्ध हो सकते हैं जो यहाँ का गया, उस प्रकार के हम बल, उपेक्षा का बल हम हासिल कर सकते हैं। तो ये चार प्रकार का जो बल है, मैत्रियादिषु बलानी, इसका यहाँ पर यही अर्थ हुआ। ओम।